दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सबका आज के इस वीडियो में। जैसा कि आप देख रहे हैं कि जब भी किसी स्टेट का फॉर्म भरना होता है तो उस स्टेट में रजिस्ट्रेशन जो है आजकल अनिवार्य कर दिया गया है। तो कैसे क्या स्टेप्स है रजिस्ट्रेशन के हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। लगभग हर स्टेट की जो प्रोसेस है ऐसे ही है। आज के हम वीडियो में आपको यूपी का बताएंगे। तो इसके लिए आपको इस वेबसाइट पे जाना है B I M U P dot O R G, जो कि बोर्ड ऑफ आयुर्वेद एवं यूनानी तिब्बत सिस्टम्स ऑफ मेडिसिन यूपी का वेबसाइट है। और यहाँ पर ये वेब पेज है जहाँ पे आपको डिटेल में इंफॉर्मेशन मिलेगी। इसमें स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे कुछ बेसिक से इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएंगे। और यहाँ पे देखिए अलग-अलग टैब्स बने हुए हैं। पहला application for duplicate registration doctor pharmacist nurse का, यहाँ कॉलेज की लिस्ट है जो एफिलिएटेड है, कोविड नाइन्टीन का है, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है और list of Ayurvedic and Unani doctors है। तो हमको इस वाले कॉलम पे जाना है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन पे। इस पे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया वेब पेज ओपन होगा। तो चलिए इस पर क्लिक करके देखते हैं। दोस्तों जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने दूसरा वेब पेज ओपन होगा जहां पर एक परमानेंट रजिस्ट्रेशन का कॉलम है, दूसरा इंटर्नशिप रजिस्ट्रेशन का कॉलम है और तीसरा नर्स रजिस्ट्रेशन का है। इसके अलावा यहाँ फार्मासिस्ट का भी है और बी फार्मा का भी है। तो हमको इन तीनों से मतलब है। अगर हम लोग डॉक्टर हैं तो परमानेंट रजिस्ट्रेशन पे यहाँ क्लिक करेंगे, इंटर्नशिप के लिए यहाँ पे और नर्स के लिए यहाँ पे। तो चलिए इस पर क्लिक करके देखते हैं रजिस्ट्रेशन पे। जब आप क्लिक करेंगे रजिस्ट्रेशन पे तो ये वेब पेज ओपन होगा, रजिस्ट्रेशन, फी पेमेंट और फाइनल रजिस्ट्रेशन। तो इसमें तीन स्टेप्स में होना है। तो सबसे पहले जो है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन में आपको कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन यहाँ पे फिल करनी होगी। क्लिक करते ही ये वाला वेब पेज ओपन होगा जहाँ पर आपको इन चीज़ों की रिक्वायरमेंट्स होगी। एक तो है certificate and marksheet of high school intermediate, marksheet of last examination यानी कि बीएमएस का, और फोटोग्राफ जो कि जेपीजी, पीएनजी या इन सब फॉर्मेट में हो, साइज ट्वेंटी के बी का हो, और सिग्नेचर। यहाँ पर स्टेप्स दिए गए हैं कि क्या क्या स्टेप्स हैं। तो मेनली तीन स्टेप्स हैं। पहले में है एप्लीकेशन फॉर प्रोविजनल इंटर्नशिप, और उसके बाद जो है फी पेमेंट करेंगे और फाइनल रजिस्ट्रेशन करेंगे। लगभग यही सारे स्टेप्स जो है उसमें भी आपके मिलेंगे परमानेंट रजिस्ट्रेशन में। तो ये है परमानेंट रजिस्ट्रेशन का। यहाँ पे हम क्लिक करते हैं तो इसमें देखिए थोड़े से आपको डॉक्यूमेंट्स ज़्यादा चाहिए। यहाँ पे certificate and marksheet of high school intermediate, marksheet of B U M S B M S, degree provisional degree of B U M S B M S, provisional internship certificate, internship certificate issue by medical college, internship certificate issue by hospital, affidavit, Urdu certificate for B U M S only, voter I D, Aadhaar, driving licence, photograph and signature. जो स्टेप्स हैं, तीन स्टेप्स हैं। पहले में रजिस्ट्रेशन है जिसमें कि हम ऑलरेडी हम लोगों ने इन किया हुआ है। इसके बाद आपको जब रजिस्ट्रेशन हो जाएगा तो आपको फ़ी पेमेंट पे जाना पड़ेगा, जो कि पहले स्टेप्स के 24 घंटे के बाद जो है एक्टिव होगा। और उसके बाद है स्टेप थ्री फाइनल रजिस्ट्रेशन, जिसमें कि आपको सारी डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको फिल करनी होगी और यह एक्टिव होगा फ़ी वाले रजिस्ट्रेशन के 24 घंटे के बाद। तो यहाँ पर हम प्रोसीड करते हैं। तो प्रोसीड करेंगे तो यहाँ पे आपका नाम आएगा, फादर्स नेम आएगा और gender, date of birth, mobile number, email ID और जो फीस है इसकी पैंतीस सौ पच्चीस रुपये है। जब आप इसको सेव कर लेंगे तो इसके बाद जो है एक आपके पास जनरेट होगा फॉर्म और उस फॉर्म के आधार पर आपको जो है एप्लीकेशन आईडी जो जनरेट होगी आपको फ़ी का पेमेंट करना होगा। फीस इतनी है। फीस जब पेमेंट कर लेंगे तो 24 घंटे के बाद आपको फाइनल रजिस्ट्रेशन पे जाना होगा। तो फर्स्ट रजिस्ट्रेशन के बाद फ़ी पेमेंट, फ़ी पेमेंट आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए प्रोसीड करेंगे तो अभी चूँकि चेंज हो चुका है तो आपको इस वाले पे क्लिक करके जाना होगा फीस के लिए। देखिए फीस के लिए जब आप आएंगे तो यहाँ पे आपको पूछेगा कि किस स्टेट से हैं, तो यहाँ पर आपको जो है यूपी ऐड करना होगा और यूपी में यहाँ पे देखिए अलग-अलग ऑप्शंस हैं। तो इसमें जो है गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में आपका जाएगा। जब क्लिक करेंगे तो और देखिए यहाँ पे कौन-कौन सा है, तो यहाँ पे देखिए दिख रहा है आपको बोर्ड ऑफ आयुर्वेदिक एवं यूनानी तिब्बी सिस्टम ऑफ मेडिसिन। सबमिट करेंगे। सबमिट करने के बाद देखिए क्या है कैटेगरी, एनओसी आईडी का है, एप्लीकेशन का है। तो हमारा ये एप्लीकेशन का फीस है, तो एप्लीकेशन फीस करेंगे तो जो एप्लीकेशन आईडी जनरेट है आप क्लिक करके यहाँ पे सबमिट करेंगे और उसके बाद आप इसको फ़ी को डिपॉजिट कर सकते हैं। तो फीस डिपॉजिट करने के 24 घंटे के बाद फिर आपको वापस आना होगा पुरानी वाली वेबसाइट पे, यानी कि इस पे, और अब आएंगे फाइनल रजिस्ट्रेशन पे। तो ये ऑलरेडी हमने बता दिया है क्या कौन डॉक्यूमेंट्स का आवश्यकता है। प्रोसीड करेंगे तो ये है एप्लीकेंट आईडी जो कि आपको ऑलरेडी मिल चुकी है। पासवर्ड क्या है, बैंक रेफरेंस नंबर, यानी कि जो आपने फीस जमा किया है तो वहाँ पर रेफरेंस आईडी जनरेट होगी, वही आपका पासवर्ड है। और यहाँ पे कैप्चा फिल करके आपको लॉगिन करना है। और इसके बाद जो फाइनल जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं उनको अपलोड करना होगा और कुछ और इन्फॉर्मेशन आपसे मांगी जाएगी वो आपको फिल करना होगा। तो इसमें एक जो है यहाँ पे एफिडेविट है, तो एफिडेविट का प्रोफार्मा क्या होगा वो भी हम आपको बता देते हैं इसमें।
तो ये है एफिडेविट, आप लोग इसको एक बार फिर से चेक कर लीजिएगा, हो सकता है कुछ इसमें पहले से परिवर्तन हुआ हो तो चेक ज़रूर कर लीजिएगा। फिर भी मेरे पास जो फॉर्मेट था वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये एफिडेविट का फॉर्मेट है और जिसमें ये आपका मैटर रहेगा। तो मैटर थोड़ा बहुत हो सकता है बदले, क्योंकि आपको फ्रेश कराना है या कुछ अपडेट करना है, इसके अकॉर्डिंग जो थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है। तो ज़रूर आप देख लें, आपके पास इसका मेल भी आएगा या जब फॉर्म फिलअप करेंगे तो उसमें आपको एफिडेविट का जो मैटर जो जो लिखना है वो आपको मिलेगा। तो ये जो है आपका एफिडेविट रहेगा, नोटराइज्ड एफिडेविट, और उसमें ये सारी डिटेल्स मांगी जाएंगी आपसे। और ये भी एक प्रारूप है, इसमें जो आपसे रिलेटेड हो आप इसको टाइप करेंगे, जो नहीं होगा उसको छोड़ देंगे और लास्ट में ये रहेगा। तो ये थी डिटेल कि आपको रजिस्ट्रेशन कैसे कराना है और क्या-क्या इसके स्टेप्स हैं।